नमस्कार, education plus academy में आपका स्वागत है। ये पार्ट नाइन वीडियो है और इस वीडियो में हम लोग क्वेश्चन नंबर है सेवेंटी थ्री पे। पंद्रह से नीचे की सभी सम संख्याओं का योग, पंद्रह से नीचे सभी सम संख्याओं का योग। तो सम संख्याओं का योगफल का फॉर्मूला होता है सम संख्याओं का योगफल बराबर होगा अंतिम सम संख्या प्लस प्रथम या पहली सम संख्या और बटा दो और गुना में होगा कुल सम संख्या। अंतिम सम संख्या कितना, पंद्रह से नीचे दो चार छः आठ दस बारह चौदह, ये पंद्रह से नीचे का हो गया। तो अंतिम सम संख्या कितना है चौदह, पहली सम संख्या कितना दो, इन दोनों को कितना से भाग दे देना है दो से। और टोटल सम संख्या तो एक दो तीन चार पाँच छः सात, टोटल कितना है सात। तो चौदह दो सोलह, सोलह बटा कितना आएगा दो, और गुना में आ जाएगा कितना सात, दो अठी सोलह, आठ सते, यानी कि टोटल जो योगफल होगा कुल सम संख्याओं का वो कितना हो जाएगा सेवेंटी थ्री हो जाएगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फोर, गिनती की संख्याओं में कितनी दो अंकीय संख्याएं हैं? तो दो अंकों की संख्या निकालना है। तो दो अंकों की संख्या निकालने के लिए दो अंकों की सबसे बड़ी संख्या में से एक अंक की सबसे बड़ी संख्या घटा देंगे। दो अंकों की कुल संख्या बराबर दो अंकों की बड़ी संख्या, दो अंकों की सबसे बड़ी संख्या में से एक अंक की बड़ी संख्या घटा देंगे, एक अंक की बड़ी संख्या। तो दो अंकों की बड़ी संख्या कितना निन्यानवे में से एक अंक की बड़ी संख्या घटा देंगे कितना नाइन, तो ये हो जाएगा जाकर के कितना नाइन्टी। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फाइव में है कि अगर इकाई का अंक पाँच हो, दहाई का अंक छः हो और सैकड़ा का अंक सात हो तो संख्या बताइए। तो देखिए सैकड़ा, इकाई का अंक पाँच, दहाई का अंक छः और सैकड़ा का अंक सात है, तो संख्या क्या हो जाएगा, यहाँ सैकड़ा है, ये दहाई होता है, ये इकाई, दहाई और सैकड़ा। तो इकाई के जगह पर पाँच, दहाई के जगह पर छः और सैकड़ा के जगह पर सात, यानी संख्या हो जाएगा सात सौ पैंसठ। ठीक है, निम्न में कौन सी संख्या अभाज्य है? तो 101, 110 ये तो भाज्य है, 121 ये 11 से कटेगा, 123 तीन दो पाँच एक छः यानी ये तीन से भी कटेगा, और 131 यानी कि यही संख्या है जो क्या है, अभाज्य है। क्वेश्चन नंबर 77, पाँच अंकों की सबसे बड़ी संख्या, तो पाँच अंकों की सबसे बड़ी संख्या लिख लेंगे, और चार अंकों की सबसे बड़ी संख्या, तो चार अंकों की सबसे बड़ी संख्या लिख करके घटा देना है। चार अंकों की सबसे बड़ी संख्या लिख करके घटा देना। दोनों के बीच का अंतर पूछ रहा है तो जीरो जीरो, और यहाँ भी जीरो हो जाएगा, यहाँ भी जीरो हो जाएगा, और यहाँ क्या आ जाएगा नाइन, यानी यही हो जाएगा आंसर नब्बे हज़ार। दिए गए अंकों में से एक चार छः आठ एवं नौ में से प्रत्येक का एक बार प्रयोग करके पांच अंकों की सबसे बड़ी सम संख्या लिखना। तो सबसे बड़ी सम संख्या लिखने के लिए यानी कि लास्ट में हम लोग को दो चार छः, देखिए यहाँ एक है, चार है, छः है, आठ है और कितना है नौ है। तो सम संख्या लिखना है, कौन सी संख्या लिखनी है, सम संख्या। तो सम संख्या लिखना है, इसका मतलब है कि आठ छः और चार ये तीन में से कोई लास्ट में होगा, है ना। एक दो तीन चार पाँच, एक दो तीन चार पाँच, चाहे आठ होगा लास्ट में, चाहे छः होगा या फिर चार होगा। तो बड़ा संख्या लिखना है ना, तो बड़ा संख्या लिखना है तो छोटी संख्या पीछे जाएगी, बड़ी संख्या पहले आएगी। तो चार को हम लोग लिख देते हैं यहाँ, ठीक है। और बाकी हम लोग बड़ा संख्या लिखने का नियम, सबसे पहले बड़ी संख्या को लिखेंगे नाइन, फिर एट, फिर हो जाएगा क्या सिक्स, और फिर फोर तो यहाँ लिखा गया तो यहाँ क्या आ जाएगा वन, यानी यही आंसर हो जाएगा इसका। सेवेंटी नाइन, तीन अंकों की सबसे छोटी संख्या क्या होगी जो चार छः आठ तथा बारह से विभाज्य होगी। तो वही संख्या चार छः आठ बारह से विभाज्य होगी जो इन सब का एलसीएम से विभाज्य होगा, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, इनका एलसीएम निकालेंगे और तीन अंकों की सबसे छोटी संख्या, तीन अंकों की सबसे छोटी संख्या में एलसीएम से भाग लगाएंगे, ठीक है। तो सेवेंटी नाइन नंबर क्वेश्चन में सेवेंटी नाइन नंबर क्वेश्चन में तीन अंकों की सबसे छोटी संख्या क्या होगी जो चार छः आठ तथा बारह। इसका मतलब सबसे पहले हम लोग चार छः आठ बारह का एलसीएम निकालेंगे। तो एलसीएम कितना आ जाएगा, बारह दूनी चौबीस, छः चौके चौबीस, यानी कि चौबीस आ जाएगा एलसीएम। अब तीन अंकों की छोटी संख्या, तीन अंकों की सबसे छोटी संख्या में भाग लगाना, तीन अंकों की सबसे छोटी संख्या कितना? सौ। तो सौ में अब हम लोग चौबीस से भाग लगा लेंगे। सौ में कितना से? चौबीस से। तो चौबीस पच्चीस से चौबीस चौ छियानवे, कितना बचेगा यहाँ? चार बचेगा। कितना बचा? चार। अगर हम लोग इसमें घटा देंगे ये चार, है ना, तो दो अंकों की संख्या रह जाएगी, तीन अंकों की संख्या नहीं रहेगी। तो सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं कि ये जो भाजक है और जो शेष है उसको घटा लेते हैं। चौबीस माइनस चार इज इक्वल टू कितना? बीस। अब हम लोगों को तीन अंकों की जो संख्या निकालनी थी, अभीष्ट संख्या निकाल लेते हैं, तो वो कितना हो जाएगा? सौ और सौ और कितना? हम्म, बीस, है ना। ये बीस जो आया, अगर तीन अंकों की सबसे छोटी संख्या निकालना था तो हम लोग क्या करते कि अगर चार घटाते तो ये कितना आ जाता, हम्म, दो अंक की संख्या आ जाती। तो इस स्थिति में हम लोग क्या करते हैं कि चौबीस है, इसमें से चार घटा देंगे और चौबीस में से चार घटाएंगे तो जो आएगा ना उसे ऐड कर देंगे, यानी कि वह संख्या हो जाएगी एक सौ बीस। अस्सी नंबर क्वेश्चन, सात जीरो एक दो तथा तीन से नी तीन से बनने वाली पांच अंकों की सबसे छोटी सम संख्या निकालना है। तो पांच अंकों की सबसे छोटी सम संख्या निकालना है। सात जीरो एक संख्या हमारे पास है सात जीरो एक दो तीन, इससे पांच अंकों की छोटी से छोटी सम संख्या निकालना है। तो छोटा सम संख्या बनाना है, छोटा सम संख्या बनाना है तो हम देख लेते हैं इसमें सम संख्या है कौन, दो एक ही है, यानी यही लास्ट में जाएगा, है ना। एक दो तीन चार पाँच, पाँच हो गया, यानी कि सम संख्या है तो लास्ट में कितना होना चाहिए, दो होना चाहिए यहाँ से। और छोटा पूछ रहा है तो छोटी संख्या से लिखेंगे, तो छोटा तो जीरो है तो जीरो से तो नहीं लिखेंगे क्योंकि चार अंकों की संख्या रह जाएगी फिर, तो एक लिखेंगे पहले, उसके बाद जीरो लिखेंगे, फिर एक के बाद कौन बड़ा है, दो था तो दो तो इधर आ गया, फिर कौन बड़ा है, तीन, इसके बाद कौन हो जाएगा, सात, तो यही हमारे क्या आ जाएगी, संख्या आ जाएगी। ठीक है, क्वेश्चन नंबर एटी वन, एटी वन, निम्नलिखित में से कौन अभाज्य संख्या है? कौन अभाज्य संख्या है? तो कौन सी अभाज्य संख्या है? Ninety one, ninety three, ninety five, ninety seven, तो यही अभाज्य संख्या है, है ना। तेरह से ये कटेगा, ये इकतीस से कट जाएगा, तीन से भी कटेगा, पंचानवे उन्नीस से भी कटेगा, लेकिन ये नहीं कटेगा, यानी कि ऑप्शन नंबर फोर इसका सही आंसर होगा। पाँच छः आठ नौ एक में के स्थान पर क्या रखा जाए कि प्राप्त संख्या ग्यारह से विभाज्य हो जाए। प्रश्न एटी टू है ना, एटी टू में है कि पाँच छः पाँच छः आठ नौ एक, इसमें ग्यारह से काटना है, ग्यारह से विभाज्य होना चाहिए। तो ग्यारह से विभाज्य होने के लिए सबसे पहले हम लोग को पाँच छः आठ नौ एक, ठीक है, ग्यारह से विभाज्य होने के लिए सबसे पहले हम लोग सम स्थान, देखिए इसको हम लोग क्या कहते हैं, इसको, इसको और इसको, ठीक है, इसको हम लोग कहते हैं विषम स्थान, विषम स्थान, और इसको कहते हैं सम स्थान, है ना, इसको और इसको। तो सम स्थानों का योग और विषम स्थानों का योग पहले निकालिए। तो सम स्थान का योग कितना हो जाएगा, सम स्थान का योग छः प्लस आठ और प्लस एक, आठ छः चौदह, एक कितना हो गया पंद्रह। विषम स्थान का योग निकालेंगे, विषम स्थान का योग, तो विषम स्थान का योग कितना, विषम के जगह पाँच है, ये खाली स्थान है और ये नौ है, तो पाँच प्लस नौ प्लस खाली स्थान, तो नौ पाँच कितना हो गया चौदह, ठीक है, चौदह हो गया। अब यहाँ से हम लोग इसमें वैसा कौन सा अंक लिखेंगे कि दोनों का अंतर जीरो हो जाना चाहिए, ग्यारह से कटना चाहिए। तो खाली स्थान के स्थान पर अंतर निकाल लेते हैं, अंतर कितना हो जाएगा, तो पंद्रह है ना, और माइनस कितना चौदह, एक, ठीक है, कितना आया अंतर एक, मतलब यहाँ जो खाली स्थान है उसके जगह पर कितना हो जाएगा, एक हो जाएगा, है ना, बॉक्स के जगह पर क्या हो जाएगा एक आंसर। सम स्थान का अंतर, विषम स्थान का, सम स्थान का योग और विषम स्थान का योग दोनों को ऐड कर लेना है। फिर क्या करना है, जो बड़ा है उसमें से छोटा को घटा देंगे, जो अंतर आएगा वही हो जाएगा हमारा बॉक्स के स्थान पे। क्वेश्चन नंबर एटी टू। तो आज के वीडियो में इतना ही, और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और दोस्तों के साथ शेयर कीजिए।